आज हमारी अपनी अगली ग्लास है और आज हम यहां पी पढ़ने जा रहे हैं उत्रवदेश की राज व्यवस्था और प्रशासन को लेकर देखें यहां पर यूपी इस्पेशल से रिलेटेड यहां पर जो टॉपिक हम है पॉलिटी से रिलेटेड है पसाथ सी जात यह भी द लेटेड शे पंचायत का ठीचार निकायों के बारे में तो यहां पर आज हम राज जिपाल मुख्यमंत्री विधान सभाः विधान परिशड इस्से अलावा हम यहां पर पंचायत गुप बेचायत तो एक तरीके से इस वीडियो में हम उत्तब दिसे संबंधित यहाँ पर पॉलिटी एवं यहाँ पर गवर्नेंस को टॉपिक को कवर करें चलिए देखते हैं क्या विशेश हैं जहां से प्रश्ण आपको बनते हैं मुल रूप से देखा जाए तो यूपे स्पेशल में जो फैक्शुल कई बार पॉलिटी से डेटा है वो बन जाता है जैसे कि मुख्यमंत्रियों को लेकर है विधान सभाध धक्षों को लेकर है सभा पती हो गए किसी प्रकार की कि नई न्यूक्तियां आपकी हो गई इसके लावा कुछ बेसिक कॉंसेप्ट हो गए जैसे कि यहां पर मान लीजिए राज्यपाल से रिलेटेड है मुख्यमंत्री है विधान सभाध विधान परशर्थ उससे समंदित कुछ सीटें कहां से कितन है सबसे ज़्यादा सबसे कम यहां पर हम दोनों ही चीज़ों को कवर करेंगे जिसमें चीजें जो डेटाबेस कुष्चन आपको बनता है वो भी आपको इसमें कवर हो जाए तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना पॉलिटी का सेक्षन सबसे पहले यहां पर देखा जाए तो भारत के गण राज्य का एक हिस्सा है एक राज्य है और देखा जाये तो राज्यों की जो शासन व्यवस्था है वो संमिधान के अध्याय छे में दीआ गया है अनुच्छे 152 से लेकर 237 के प्रावधानों के अंतरगत वहां पर संमिधान में आपके राज्यों से सम्मं मन्दल और तीसरा है न्याय पालिका हम जो पढ़ने जा रहे हैं जो राज-प्रशासनी की विवस्ता के अद्र्व 20 पढ़ेंगे जिस में कारिपालिका क्या होती है उसकी अपनी इसमें काम हम्हेर है उसके अपने अंग और कौं से हैं और साती साथ शात इहा है पर पालिका और उससे समंधित गत्रीधियों का अध्यान करेंगे। लेकिन सबसे पहले कारिपालिका के बारे में पढ़ते हैं और कारिपालिका जब आप पढ़ते हैं तो वहाँ पे सबसे पहले आता है राज्यपाल, क्योंकि राज्यपाल ही एक तरीके से देखा जाए तो राज्यपाल क्या है उनके अपनी भूम क्या है किस तरीके के कारी करते हैं समिधान में वहाँ पर उनको लेकर क्या उलेक है साथ ही यूपी स्पेशलिस रिलेटेट कुछ फैक्ट जैसे कि उत्तव देश में यहाँ पर राज्यपाल व्यवस्था जो होती है सबसे पहले कौन राज्यपाल के सारी चीज़े राज्य किसे में नहीं नहीं होती है और जिसका प्रयोग कैसे सार्ण कर शकता है या पूरह कर सकता है इसक लावाँ राज्यपाल जो है समयधानिक प्रमुक होता है राज का प्रशास्निक विवस्था का जो सबसे प्रमुक और पहला जो अब्यक्ति है वो राजपाल है और उसी के माध्यम से, उसी के नाम से, उसी के अनमोधन से यहाँ पर राज में सभी प्रकार के निर्णे प्रशास्मी व्योस्ताएं इत्याद लिए जाते हैं अर्थाथ कि वहाँ पर कोई भी चाहिए कानून बने तो भी वहाँ पर आपके राजजपाल के हंस्ताक्षर वहाँ पर होने जरूरी है इसलिए राज्य का जो प्रथमवक्ति होता है उसे हम राज्यपाल खहते हैं इसके लावा राश्टपती के द्वारा पांच वर्ष के लिए कितने वर्ष के लिए न्यूक्ति आता है राज्यपाल को पांच वर्ष के लिए इनका कारिकाल होता है नियुक्ति यहाँ पर राश्टपती के द्वारा की जाती है साथी यहाँ पर इनके पास एक कारे जो है कि राज में जो मुख्यमंत्री नियुक्त होता है ठीक है उसकी नियुक्ति यहाँ पर राजपाल के द्वारा जब भी चुनाव होते हैं आपके विधान सभागे तो वहाँ पे जो बहमत्दल का नेता होता है उसे वो मुख्य मंत्री के पत्पर यहाँ पे आमंतित करता है और न्यूप्ति भी करता है साथी यहाँ पर देखा जाए तो राश्पति जो है उच्छ न्याले के मुखिट है न्याधीस को जो नियुक्ति करता है वो राज्यपाल के परामर्श कर सकता है इसके लावा प्रदेश वा जन्पर दस्तर पे जिला और सत्र न्याधीस की न्युक्ति जो होती है उच्छ न् नीवात है एक चीज़ और यहां पर समझेने लाइक है कि कई बार आपको तो राज़पाल से समंधित कुछ अनुच्छेद हैं जो कि आर्टिकल जो समिधार में उलेक हैं उनको लेकर question पूछा जाता है तो आर्टिकल विशेश जो question बन सकते हैं उनको यहाँ पर एक बार देख लेते हैं तीक है यहाँ पर आर्टिकल 155 जो है आर्टिकल 155 राज़प परण की शक्ति यहाँ पर राज़पाल को प्राप्त है इस चीज़को धियान रखेगा क्योंकि यह question आपको पूछा जाता है कि क्या राज़पाल को इस तरह के अधिकला प्राप्त है अगर प्राप्त हैं तो किस अनुच्छेद 161 जो होता है राजपाल को सहायता जानकारी सूचना साथा करने के मुख्य मंत्री के करतव्यों को यहां पर आपको निर्देशित करता है। इसके अत्रिक्त आर्टिकल 213 ये महत्पून इसको ध्यान रखे आर्टिकल 213 जो है विधान मंडल जो होता है जब संचालित नहीं हो रहा होता है ठीक है विश्रांतिकाल के समय में वहाँ पर अध्या देश प्रक्ष्यापित करने की भी शक्त जो होती है वो राजजपाल के पास होती है तो यहाँ पर यह कुछ प्रमुख फैक्ट हैं इनको लेकर कई बार आपके एक्जाम में प्रश्ण राजपाल को लेकर पूछे जाते हैं इन आर्टिकल्स को आपको ध्यान रखना है इसके अत्रिक्त जो कुश्चन राजपाल को लेकर पूछे गए हैं जैसे क उत्तवदेश का प्रथम राज़पाल कौन रहा है प्रथम महिला राज़पाल कौन रही है या फिर आपके वर्तमान से में कौन से राज़पाल है तो इनको लेकर कई बार आपको राज़पाल डेटाबेस कुश्चन आपको पूछे आते हैं तो आएए यहाँ पर देखते है सबसे पहले जब उत्तवदेश क्योंकि उत्तवदेश आपको पता है सुनता प्राप्थ होने के बाद उत्तवदेश नाम प्राप्थ हुआ है लेकिन उसके पहले हम इसे संयुक्त प्रांथ के नाम से जानते थी तो जब यह संयुक्त प्रांथ था तो उस समय संयुक्त प्रा 22 तक थे ठीक है अगर यहां पर सबसे पहले पूछा यह सवतंदरता के पूछ तो यहां पर एक बहुत important fact है और यह कई बार exam में पूछा भी गया है कि उत्तवदेश के प्रथम राज्यपाल जो कि स्रीमती सरोजनी नाइडू जो कि 15 अगस्त 1947 से 2 मार्ज 1949 तक उत्तवदेश की यहां पर प्रथम राज्यपाल और प्रथम महिला राज्यपाल के रूप में रही इसके रामा सुन्ता हमें पहले मिलती है और घरतंत्र क्योंकि यहां पर समय भाता है लागंग होता है तो गन्तव原द 26 1950行र मिंए उस समय उत्तव का इंद्हें तो वहां पर ध्यान रखिगा ह। कि क्या नाम है फथी मोदी जो कि 26 जन्वरी 1990 से एक जून 1922 ये दोनों तरी question पूछे जा सकते हैं सुन्ता के पस्चात पी और गर्तंतर होने के पस्चात पी तो गर्तंतर होने के पस्चात यहाँ पे HP मोदी थे और सुन्ता के पूर यहाँ पे सरोजनी नाइडू थी वर्तमान राजपाल आप सभी को पता होगा आनंदी बेन पटेल हैं जो कि 29 जुलाई 2019 से वर्तमान समय तक आपकी राजपाल है तो यह तो हो गया कारेपालिगा में जो राजपाल की जो भूमिका होती है वो हमने देखा दूसरा यहाँ पर एक चीज़ और समझने वाली बात है वो है विवस्थापिका विवस्थापिका के अपने क्या काम है और किस तरीके से ये कारेपने करती है तो इसमें देखे उत्तव देश की जो विवस्थापिका है वो दो से दनी है ठीकर दो सदन होते हैं विधान सभ और विधान परिशद। राजपाल जो होता है मुखमंत्रिक इसमें निव्ति करता है और उसकी सला से वो अन्य मंत्रियों की निव्ति करेगा। राजपाल किसी भी मंतिरी को पदगरहण करने से पहले सम्मिधान की तीसरी अनुसूची में दिये गए परिपत्रों के अनुसार पद और गोपनियता की सपत दिलाता है दो तरीके की सपत यहाँ पे दिलाए जाती है इसके अत्रिक्त मंत्री गंड जो होते हैं उसके लावां विधान सभा और विधान परिशद यहाँ पे इसके अपने दो सदन हैं एक चीज और यहां पर जो कि कई बार एक्जाम में पूछा जाता है कि मंत्री बनने हे तूर किसी भी जो भी विधाय के आत्याद जो भी विवक्ति होता है किसी को मंत्री यदी बनाया जाता है मंत्र परिशद में यदि समलित किया तो वहाँ पर एक चीज बहुत अनिवार है कि उसे किसी एक सदन का सदस से होना आवश्यक है चाहे वो विधान सभा का हो चाहे वो विधान परिशद का हो लेकिन हो सकता है कि ऐसा कोई व्यक्ति जो दोनों ही सदनों का सदस से ना हो उसे म मंत्री बना दिया जाए तो ऐसी इस्थिती में क्या तो यहां पर दिखे ध्यान रखेगा योगी आदितनाथ जो की समय आपके मुख्यमंत्री है उनका एक उदाहरण है जब उन्हें मुख्यमंत्री बनाया गया था तब वो ना तो विधान सभा के और ना ही विधान का या फिर विधान सभा का आपको सदस्य बनना होगा ठीक है यह आनिवार्य है तो छे मां के अंदर किसी एक सदन का सदस्य होना आनिवार्य है इसके अत्रिक राज्य मंत्री परिशद में कैबिनेट मंत्री राजजपाल और उप मंत्री होते हैं और इसको मिला कर आपका मं मार होता है मंत्य परिशद ही राज में वास्तविक कारिपाल का कारे करती है राजपाल अपने पद के करतव्यों के पालन वाशक्तियों के प्रयोक के लिए किसी न्यायले के सामने उत्तरदाई नहीं है ठीक है एक्षित ध्यान के गर न्यायले के प्रतरदाई नहीं है इसके इसके लावा, पदावधि के दौरान, राजपाल के खिलाब कोई अपराधिक कारवाही नहीं की जा सकती है। इसके लावा, उसके खिलाब किसी न्याले के दौरा गिरफतारी का आदेश नहीं दिया जा सकता है। साथी यहाँ पर राजपाल के खिलाब सिविल कारवाही की दशा में दो माह पोर सूचना देनी आवश्चक है। तो राजपाल के दृष्टकोंड से जो भी कारव प्रणाली है वो हमने यहाँ पर देख लिए है। अब बात करते हैं राजपाल के बाद जो एक प्रमुक यहाँ पर आपका अंग आता है वे उस्थापका के अंतर कारवाल का के अंतर गत वो है आपका मुख्यमंत्री आता है। ठीक है कारवाल का में दूसरा जो प्रमुक वेक्ति है वो है मुख्यमंत्री है मुख्यमंत्री समंधित देखते हैं। राज कारवाल का का वास्त्रिक प्रधान ठीक है वास्त्रिक प्रधान कौन है आपका मुख्यमंत्री है। साथी विधान सभा में बहुमत दल का जो नेता होगा राजजपाल के द्वारा उसे सियम नियुक्त किया जाएगा। मुखमंत्री ही सासन के प्रवक्ता तथा मंत्री परशद बैठकी आपकी अध्यक्षता भी करता है और मंत्री परशद के निर्णियों को राजजपाल तक पहुचाता है। मुखमंत्री के नियुक्ति के संबंधित आपके प्रावधान है। प्रमुक्तत क्या है। प्रथम मुख्यमंत्री आपके कौन थे पंडित गोविंद बल्लपन जो की आपके एक अप्रवर 1947 से 28 दिसंबर 1954 तक रहे। प्रथम महिला मुख्यमंत्री स्रिमति सुचेता क्रिपलानी थी जो की 2 अक्टूबर 1963 से 14 मार्च 1967 सरसर तक रहें। इसके लावा दो राज्यों के सीम कौन रहे। अर्थात की यूपी के ऐसे सीम जो कि किसी अनिराज के भी सीम बने। उनका क्या नाम है देखे उत्तराखंड के सीम बनते हैं एंडि तिवारी तो यहाँ पर एंडि तिवारी ऐसे व्यक्ति हैं जो दो दिख्तिनाथ हैं जो कि 19 मार्थ 2017 से वतमान समय तक आपके मुख्यमंत्री हैं इसके तरिक सरवाधिक बार जो मुख्यमंत्री रहे हैं यूपी के सरवाधिक बार जो मुख्यमंत्री रहे हैं वो है सुस्री मायवती जो की चार बार आपके यूपी की सीम रह चुकी हैं इसक है कि यहांपर जब नियुकति को अवैद घोषिट कर दिया आता है कब से कभ तक थे तो 21 फरवरी 1998 से 23 फरवरी 1938 तक यहां पर तीन दिन के लिए मुख्य मंत्री बनते हैं तो ये तो हो गया आपका मुख्यमंत्री समंधित कारे इसके बाद आता है सचिवाले से रिलेटेड ठीक है सचिवाले सचिवाले के बारे में देखे क्योंकि जो भी निर्णे लिए जाएंगे चाहे राजजपाल लेता है चो भी कानून इत्यारी आप बनाते हैं मुख्यमंत्री को निर्णे लेते हैं वहाँ पे सचिवाले की भूमिकाज सबसे प्रमुख होती है क्योंकि वही आपके प्लानिंग और उस डिस्टिविशन, उसके कार्योजना, परवेक्षन, सभी चैजियों मुल्यांकन करना होगा, ये सब काम कौन करता है, आपका सचिवाले करता है, तो सचिवाले अगर देख करता है, ठीक है, जो की सचिवाले के रूप में हम जानते हैं, तो यहाँ पर जो प्रमुख होता है, उसे हम कहते हैं, मुखे सचिव, बाकि अन्ही राज, विभागों के जो सचिव होते हैं, वो यहाँ पर इनके अंडर में काम करते हैं, इसके तरिक्त, सचिवाले क्याम कर करती है इसके अलवां राज्य सचिवाले के प्रशासनिक अध्यक्ष को हम मुख्य सचिव कहते हैं सचिवाले के प्रत्यक विभाग के सचिव को सासन सचिव कहा जाता है तो मुख्य सचिव और साचन सचिव मुख्य सचिव कौन होगा जो आपके सभी सचिवालों को विभाग को यहाँ पर सबसे प्रमुख होता है अद्जक्ष होता है और जितने भी विभागों के जो सचीव होंगे उन्हें हम सासन सचिव कहते हैं जो कि यहाँ पर मुख सचिव के अंतरगत आते हैं इसके लावा राज का राज शाशन को जो धूरी है वो आपकी सचीवाला है मुख्य सचीव यहाँ पे सीम वा मंत्र परश्चत के सचीव के रूप में कारी करता है इसके लावा सरकारी नीतियों को बनाना, जरूरी सामागरे एकत्रित करना, उनका विशलेशन करना, मंत्र परश्चत के बास भेजना ये सभी काम जो होता है वो सचीवाला के द्वारा किये जाते हैं शास्मिक व्यवस्ता में देखें, तो सचीवाला की यहाँ पर एक महती भूमिका है, जो की राज्यों में जो भी आप यहाँ पर निर्णे लिए जा रहे हैं, जो भी पॉलिसी मेकिंग का काम चलना है, जो भी यहाँ पर उसका परिवर्दन इतियाद किये जाते हैं, वो कारयात्मक इकाईयों के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद हम यहाँ पर फिर विधान मंडल के बारे में पढ़ना सुरू करें, तो राज्य की कारयात्मक इकाईयां क्या-क्या हैं, सबसे पहले, राज्य में मंडल अस्तर पर मंडला युक्त नियुक्त किया जाता है, जो के नीचे क्या होते हैं जिले आपके ठीक है मंदल के नीचे आपके जिले आएंगे जिले अस्तर पर कौन होता है जिला अधिकारी होता है जिले के नीचे आपका तहसील आता है जहां पर स्ट्रियम होता है और तहसील के नीचे आपके ब्लॉक आता है जहां पर ब्लॉक डॉल् सम्विधान के अनुच्छित 163 के अनुसार की जाती और महाधिवक्ता जो होता है वो राजजपाल के प्रशाद परियंद अपने पद पर बना रह सकता है एक चीज और महाधिवक्ता की जो है वो विधी के विश्यों पर राजपाल को सलाह भी देता है यह ध्यान रखेगा राजपाल को यहां पर सलाह देने का काम आपका महाधिवक्ता करता है इसके त्रिक या सद्रों की बैठक में भाग लेता है पर इन्हें बोलने का अधिकार नहीं होता है तो महादिवक्ता यहाँ पर विधान सभा विधान परश्यद में बैठ तो सकता है ठीक है बैठ सकता है लेकिन यहाँ पर उसे बोलने का अधिकार नहीं है इसके अलावा वर्तमान में उत्तव देश के जो महादिवक्ता है नाम ध्यान रखेगा रागवेंद्र सिंग है ठीक है रागवेंद्र सिंग जो है आपके उत्तव देश के महादिवक्ता है वर्तमान सिंग में क्योंकि ये factual based question भी आपसे पूछ लिए आते हैं ध्यान रखना है वो आपकी विधान मंडल में विधान सभा और विधान परशद मिलकर करते हैं तो यहां पर चलिए समस्ते हैं विधान मंडल के देखे जाए तो तीन पार्ट है ठीक है राजजपाल विधान सभा और विधान परशद राजपाल के बारे में हमनें पढ़ लिया लेकिन य पी ले सकता है ति राजइपाल की जो कार्य होते हैं इस दीशकोंट से विधान मंदल में वह क्या होता है उसके सद्रों का अधिवेशन बुलाने का कार्य सब्सक्रावह को क्या है कि दोनों सद्रों में अभिफाषिंथ करना विधानalta को निम्न सदन में बजट रखवाना विध्यक को राश्बती के पास भेजना और सदन के सत्र में ना होने के इस्थिती में अध्या देश जारी करना और इस तरीके के सारी जो काम है विधान मंडल से रिलेटेड वो राज्यपाल करता है यह ध्यान रखेगा यहां पर कई पार इ देखा जाए तो विधान सभा यूपी का एक निम्न सदन है जैसे कि लोक सभा देखा जाए राज्यपा होती है उसी तरह विधान सभा विधान परशद होती है विधान सभा जो है वो निम्न परशद के रूप में कार करती है विधान सभा में जो संख्या है वो 60 से कम नहीं से आते हैं और एक जो होता है इंगलो इंडियन यहां पर राजपाल के द्वारा मनोनीद किया जाता है इसके लावा विधान सभा के सदस्यों का जो चुनाओ होगा वह 18 वर्ष के उपर वैस्क मद्दाता के द्वारा किया जाता है विधान सभा का जो सदस्य अगर आपको बन यहां पर विधान सभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं मंत्र परशद राज विधान सभा के प्रत्याप की उत्तरदाई होती है दियान रखेगा मंत्री पर्षद किसके प्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्र प्रयाग राज में 12 जो सीटे हैं वो आपकी विधान सभा की प्रयाग राज में हैं जबकि कानपूर और अलीगर में आपकी दददस विधान सभा सीटे हैं वहीं सबसे कम जो विधान सभा सीटे हैं वो आपकी महोबा, चित्रकूर्ट, हमेरपूर, ललिदपूर, महोबा, स्रावस्ती हैं यहाँ बर दो-दो सीटे हैं तो सबसे कम और सबसे ज़्यादा सीटे आपको इसमें ध्यान रखनी है इसके लाव कुछ अन्यमहेद पूर्ट तत्थ जो कि विधान सभा अध्धक्ष को लेकर कई बार प्रस्ण बन सकते हैं जैसे कि उत्तवर्जस के प्रथम विधान सभा अध्धक्ष कौन थे तो नाम ध्यान रखेगा राजर्शी पूर्शोत्तम दास टंडन अब यहाँ पर एक फैक्ट इसमें ध्यान ध्यान रखेगा यह कब से कब तक थे तो यहाँ पर 31 जुलाई 1937 से लेकर 10 अगस्ट 1950 तक आपके सुन्ता के पूर और पश्चार ठीक है एक ही विक थे राजर्शी पूर्शोत्तम दास टंडन जो कि विधान सभाव के अध्यक्ष पत्पत थे इसके लामा जो बरतमान अध्यक्ष हैं उनका नाम है हिर्दय नरान अध्यक्षिक जो कि 3 मार्च 2037 मार्च 2017 से बरतमान समय तक है के स्रीनात त्रिपाठी और आत्माराम गोविंद खेर जो होते हैं सरवाधिक 3 बार आपके विधान सभाव अध्यक्ष रहे चुके हैं पीके दोनों का नाम ठ्यान रिखेगा के श्रिनात्रफ्पाटिए और आत्मा अर्म गोविंद खेड ये लोग तीन तीन बार आपके विद्धान सभा अध्यक्ष रह चुके हैं इसके लावा बनार्शी दास और स्त्रीपती मिश्र बनार्ची दास और स्रीपती मिश्र ऐसे विधानसभा अध्यक्ष हैं जो कि उत्तर बुदेश के मुख्य मंत्री भी रह चुके हैं तो यह कुछ उच्य सदन होता है और इस परिस्त के सदस्यों का निर्वाचन मंदल के द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से किया जाता है इसमें एस्टत्र टूसर इसे सदर्ष राजपाल के द्वारा यह पर विधान परसद में मनोनित किया जाती हैं इसके तरिक्त विधान सभा सदस होने के लिए आपको जो आवश्यक है बरत्मान समय देखा जा तो विधान परशद में आपकी 100 सीटे हैं और विधान परशद में सदस होने के लिए आवश्यक है कि आप भारती नागरिक हो तीस वर्ष की आयू आपकी हो सदन की कारवाही चलाने के लिए यहाँ पे सभापती और उप सभापती दो व्यक्ति होते हैं जो कारे संचारन का कारे करते हैं यहाँ पर देखें कोई भी जैसे विधान सभा में मालीजिए कोई आपको विध्यक रखा जाता है तो विधान परिशयद में भी जाता है और कई बार ऐसा होता है कि विधान परिशयद उस विध्यक से यदि उसों अनुमति नहीं देना चाहती है तो वहाँ पर कई बार वो ऐसे विध्यकों को अपने पास रोक लेती है तो यह प्रश् decision स्थितियों में जब पहली बार ऐसा कोई विधेक वहाँ पर उनके पास आएगा तो विधान परश्ट्षत प्रथम बार में इसे तीन महीने के लिए नाम ध्यान रखेगा तीन महीने के लिए अपने पास रख सकती है वही विधेक जब दो बारा अगर उसके के पास आता है तो एक महीने के लिए अपने पास उसे रख सकती है तो दो बार यहां पर अपने पास रख सकती है पहली बार तीन महीने के लिए और दूसरी बार एक महीने के लिए इसके बाद यहाँ पर कई सारी समीतियां होती है जो यहां पर साधी सरकार के कारियों का मुल्यांकन और निरिक्षन करती रहती हैं सदन की कारवाही चलाने में और यहां पर विधायकों और उससे समंदर अधिकारों के बारे में यहां पर सभी कारियों को देखती हैं कुछ तथ यहां पर जो पूछे आते हैं कई बार सभापती को लेकर कुछ 1937 तक रहे हैं सुतनता के पूर उसके बाद दुबारा ये नुप्त हो जाते हैं 12 जुलाई 1937 से और 9 मार्च 1949 तक सुतनता के पश्चाद तक ये सभापती बने रहते हैं काफी लंबे समय तक ये उत्तब देश की विधान परश्चत के सभापती रहे हैं देखा जाए तो 1925 ते लेकर के 1949 तक एक तरीके से सरवाधिक लंबे समय तक यहां पर सभापती उत्तब देश के रहे हैं नाम ध्यान अखेगा डॉक्टर सर सीता राम वर्तमान जो सभापती हैं उनका नाम है कुवर मानवेंदर सिंग जो की 31 जनवरी 2021 को न्यूक्त हुए हैं अभी और अभी वर्तमान समय है वर्तमान समय में कौन है कुवर मानवेंदर सिंग आपके विधान परश्चत के सभापती है इस समय चलिए तो यहाँ पर हमने दो चीज़ ने देख लिए कारिपालका के बारे में देख लिया विधान मंडल के बारे में देख लिया तीसरा यहाँ पर जो प्रमुक अंग है वो है आपके न्यायपालका जो व्यवस्था है उत्तव देश की ठीक है तो न्यायपालिका व्यवस्था कैसी है सबसे पहले देखें जो न्यायपालिका है वो सम्विधान की संदक्षक वशासन के तीसरे अंग के रूप में हम इसे जानते हैं ठीके सम्विधान के संरक्षक के रूप में कई बार यह प्रशन पूछा गया है कि कौन है तो वो न्यापालिका है इसके लावा प्रदेश में जो न्याप्रशासन के सीर्स पर एक कुछ न्यायला है नया पालिका को नागरिकों के अधिकारों का रक्षक और सम्विधान का सजग प्रहरी भी कहा जाता ये कोट ये कथानक जो होती कई बार आपसे प्रशन पूचे आते हैं तो यहाँ पे दोनों ही चीजों के बारे में पहला कि नाग्रिकों के अधिकारों का रक्षक नयापालिका और समिधान के सदक प्रहरी आपकी नयापालिका है उच्छे नयाले से संदर्भिज कुछ तत्थे हैं जैसे कि भारती समिधान के अनुसार प्रत्यक राज्य के लिए एक उच्छे नयाले होगा जो आर्टिकल 214 हमें यहां पर बताता है साथी यहां पर संसद विधि के द्वारा दो या दो से अधिक राज्यों और संग राज्य छेत्रों के लिए एक ही उच्छ न्याले को स्थापित कर सकता है बेसिकली है तो यहां पर एक राज्य में एक होना चाहिए लेकिन यहां पर आपको एक से अधिक राज्यों के लिए या एक राज्यों संगसासि छेत्रों या कई सारे छोटे-छोटे राज्यों के लिए एक यहां पर न्याले के न्युक्ति या स्थापित अस्थापना की जा सकती है वरतमान देखा जया तो भारत के 25 उचन्याले है सर्वोच न्याले आपका नई दिल्ली में है परतेक उचन्याले का जो गठन होता है वो एक मुख नयाज्यों को मिलाकर यहां पर किया जाता है इसके लावा उत्तरमदेस में उचन्याले की जो मुख पीठ है वो आपका प्रियाग राज में है जबकि खन्ड पीड जो है वो आपकी लखनाव में स्थित है इलाहावद उचन्याले की जो स्थापना की गई थी 68-69 में की गई शर्शट है और उसके बाद यहां पर उचन्याले के नियंत्रण में जिला न्याले, पारिवारिक न्याले, उत्तरप्रदेश का राजविदिक सेवा प्राधिकरण, ये सब ही, मतलब कि देखा जाए तो उत्तरप्रदेश में उच्छ न्याले के अंतरगत, जितने भी प्रिकार के न्याले हों, चाहे आपके पारिवारिक न्याले हो, जिला न्य सब्सक्राइब इसके लावां समस्त नागरिकों को यहां पर विचार अव्यक्ति विश्वास धर्म हुपास ना कि सुटन्धता को सुनिश्चित करने के उद्देश इसे आपके यहां पल्टा या उच्छी नयाले कि हाँ अस्थाभना की गई तो यहाँ पर ना सिर्फ आपको न्याय देना है बलकि यहाँ पर आपके अधिकारों को सुरक्षी तरकना आपके विचारों की अव्यक्ति की सुल्टा i0t पर से सुतंत्रता पूर्वा के यहां पर आपको अव्यक्त कराती है और राज्य के ऐसे किसी भी कारे को रोकती है इसके लिए उच्छ न्याले एक अभिलेक न्याले हैं जिसके अभिलेकों को संशित रूप से स्विकार किया जाता है उच्छ न्याले के न्याधिश अपने प उसके लिए जरूरी यह है कि आप याने की जो भी नियायदिस बनेगा भारती नागरिक हो कम से कम 10 वर्सक किसी भी उच्छ नियायले में अधिवक्ता के रूप में वो कारेव कर चुका हो समिधान के अनुच्छे 226 के अंसर उच्छ नियाले जो होता है बंदी प्रतिक्षी करण, परमादेश, प्रतिशेद, अधिकार प्रिक्षा और उत्प्रेशन की रिटे यहाँ पर पांच प्रकार की जो रिटे हैं वो जारी कर सकता उच्छ नियाले समिधान के किस जारी आता है यहाँ पर उच्छ हन्याले के सा थूरा सा हूं जाल में coffeeAm जिले के अलावा एक अत्रित जिला अस्तर पर जिला शेषन जजज होता है जिनकी न्यूक्ती जो होती है उच नियाले के परामर्शे राजुपाल के दौरा किया जाता है इसके त्रिक्त अधीनस्त न्याइक सेवा को उत्तर प्रदेश सिविल न्याइक सेवा उत्तर प्रदेश उचतर न्याइक सेवा में विभाजित किया गया है उत्तर प्रदेश के जनपदों में जिला तसा सत्र नियाधिस, अत्रिक्त जिला तसा सत्र नियाधिस, लगवाद नियाधिस, सिविल जज, सीनियर डिवीजन, सिविल जूनियर डिवीजन के नियाले यहां पर स्थापित किये गए एक क्रमबध तरीके से यहां पर आपको काफी सारे अलग-अलग अस्तरों पर न्याई के विवस्था का सुरजन किया गया है साथी यहां पर देखे तो जो राजस्व संबंधी विबादों को निप्टारा करना होता है ठीक है विवादों के निप्टारे के लिए कौन होती है राजस्व परशद का गठंग किया गया है और इसके नीचे जो होते हैं आयुक्त कलेक्टर होता है एवन सहायक कलेक्टर होते हैं ठीक है तो राजस्व मामनों को देखने के लिए कौन होगा राजस परशद उसके नीचे कौन होगा रापको आयुक्त कलेक्टर और उसके नीचे होगा जो होगा सहयक कलेक्टर इसके अत्रिक प्रदेश के मंडली मुख्यालियों में से एक-एक पारिवारिक न्याले के स्थापना की गई है और वादों की अधिकता के कारण लखनव और कानपूर ऐसे दो शहर हैं या मंडल हैं जो दो-दो यहां पे आपके पारिवारिक न्याले हैं विधिक सहायता का भी अनुबंध यहां पर सम्मिधान के अनुच्छेद 49-1 के अंतरगत किया गया है और इसको पूरा करने के लिए राजी सरकार के द्वारा 1987 में एक विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम बनाया गया और इस अधिनियम के माध्यम से उत्तप्रदेश में एक जिला विधिक सेवा प्राधिकरण और तहशील अस्तर पर तहस्दील विधिक सेवा प्राधिकरण यहां पर स्थापित किया गया और राज्ज के अस्तर पर उत्तव दिस राज विदिक से बाभा प्राधीकरन गठित किया गया अब यही जो आपके प्राधीकरन बनाय गए ठीके इन प्राधीकरनों का जो कारे है वो लोग अदालतों के माज़म से विवादों का निप्तारा करने के साथ साथ जो कमजोर वर्ग हैं उनके लिए एक निश्चुल के विधिक सहायता उपलब्द करान जो कि आर्टिकल 39A में कहा गया है इसके अत्रिक दिवानी, फौसदारी, राजस्व, चकबंधी, भरण पोशन, विवाह, तलाग के मामलों का निप्टारा जो होती है वो लोक आदालत के माद्धम से किया जाएगा इसमें देखा जाए, जो पारिवारी की नियाले हैं, ये कब से प्रारम हुए हैं, ये इल ध्यान रखेगा तो इसके लिए पारिवारी की नियाले, अधिनियम 1985 के अंतरगत, समस्त मंडल मुख्यालियों में एक-एक पारिवारी की नियाले की अस्थापना की गई साथी यहाँ पर, उत्तब्दे सरकार के द्वारा, वर्स 1987 में एक विधिक सेवा प्राधिकरन अधिनियम पारित किया गया वर्तमान में समस्त जन्पद में तीन-तीन अस्थाई लोक अदालत हैं तो पारिवारी की नियाले और लोक अदालत हैं दो अलग चीजें, जहाँ पारिवारी की जो नियाला हैं वो प्रत्यक मंडल में एक-एक हैं लखनव Κानपूर में दो-दो हैं वहीं, लोक अदालतों की बात करें जो की दिवानी, फौसदारी, राजश चगबंदी जैसे मामलों को देखते हैं ये आपके समस्त जन्पद में जिलेवार और एक एक जिले में यहाँ पर तीन-तीन है ठीक है? तीन-तीन यहाँ पर लोक अदालतों का गठन किया गया है एक चीज और यहाँ पर जो की प्रेशन के रूप में बन सकता है वो है केंदरी कारागार उत्तब देश में केंदरी कारागार कितने हैं तो देखा जाए टो टब देश में 6 केंदरी कारागार हैं कहां कहां? आगरा, बरेली, लखनव, फतेगर, नैनी और वारांशी ठीक है छे आपके करागार यूपी में एक चीज आर ध्यान रखिएगा लखनव में ही आपका संपूर्णा नंद कारागार प्रसेक्शन संस्धान की यहाँ पर स्थापणा की गई है जहां पर कारागार सम titre內 अधिकार्यों को दिये जाते हैं तो यह तो हो गया हमारे के न्यालिक व्यवस्था जब नाइक प्रशासनिक व्यवस्था भी हमने यहां पर देख ली तो यहां पर राज्य के अस्तर पर जो भी आपकी कारिपालिका है आपका विधान मंडल है और आपकी न्यापालिका है वो हमने यहां पर बार इस के नीचे जो होते है, जिसे हमने कहा कि प्रशा सती निकाय भी इहां पर आते हैं तो दोनों ही प्रणालियों को इसमें हम समझने का प्रयास करेंगे प्रणाली क्या है उत्तव देस में 15 अगस 1947 से पंचायतों की अस्थापना जो होती है शुड़ाइद के सुन्ता के पश्चा से यहां पर पंचायती राथ व्यवस्थां को लागो करने का कार יश भूध में पंचायतों के दूसरे चुनाओं के बाद पंचायत अदाल्तों का नाम नियाय पंचायत कर दिया जाता है तो नियाय पंचायत जैसा शब्दिया उलेक या पद या फिर गठेन जो होता है वो कब होता है उनिस्टो पच्पन इसके लावाँ 1961 बासट में उत्तव देज छेत्र समिती इवं जिला परशद अधनियम 1961 पारित कर त्री अस्तरी ग्राम पंचायत छेत्र पंचायत जिला पंचायत प्रणाली को लागू किया गया कब 1961-1962 में ऐसा बलवन्त राय महता समित की सिफारिशों के आधार पर यहाँ पर किया गया था उसके बाद 1992 में केंदर सरकार के द्वारा पंचायतों की एक रूपता लाने समय पर चुनावस निश्चित करने आर्थिक इस्थति सुधरिंड करने पंचायतों को समःधानिक दरजा देने के उद्धे से समित्धान में एक शंशोधन किया जिसे बोला गया तिहत्तरमा समित्धान शं गया है सम्विधान में और 243 एक से लेकर करें 243 ओ तक जो सम्विधान में अनुच्छेद हैं उसके अंतरगत यहाँ पर पंचायती राज व्यवस्था से सम्मंदित आपके प्रणालियों का उल्ले किया गया यहाँ पर देखा जाए तो 73 वा सम्विधान शंशोधन का अनुक्रम में उत्तवदेश पंचायत विधी शंशोधन विधिक विधियक 1994 पारित किया गया जो 22 अप्रेल 1994 को पूरे प्रदेश में लागू हो गया तो सम्विधान में जो अनुक्रम में उस विवस्था को स्थापित करने के लिए एक विधियक यहाँ पर लाया गया और उसे 1994 में यूपी में लागू कर दिया गया इस तरीके से राजवित तीनोस्तर की पंचायतों में एक रूपता लाने के साथ ही पंचायतों के संगठन, संरचना, STOBC, महिला रक्षन, निश्चित कारिकाल, निर्वाचन, विधियो किस्थापना, पंचायतों के कार, सक्तियों, उत्तर, दायत्यों के संबंध में व्या आपने देख लिया, लेकिन ये प्रणाली काम कैसे करती है, है ना, ये प्रणाली किस्त कितने अस्तर की है, काम किस-किस अस्तर पर काम करती है, काम करने का इनका तरीका क्या है, उद्देश क्या है, ये भी हमें यहाँ पर जानना ज़रूरी है, तो सबसे पहले, देखा जै तो पंचायती राज विवस्था को ऐसा नहीं है कि किसी एक समीतिया इसके लिए कई सारी समीतियों का गठन किया गया और उनके द्वारा अलग लग समय पर काफी सारे सुझाओ दिये गए तो कौन-कौन सी समीतिया यहां पर रही है अब तक गठित की जा चुकी है पहली यहां पर बलवनतराय महता समीत जो 1977 में गठित की गई दूसरी है अशोक महता समीत 1970 में गठित की गई तीसरी है पीवी के राय समीति जो 1985 में गठित की गई चौती है एल एम सिंगवी समीत जो जो 1993 में किया गया और 23 अप्रेल 1993 को आपका तेहतरवा समिधान शर्चोधन लागू कर दिया गया और इसे के मादम से पंचायती राजप्रणाली आपका सुरू हो जाती है अब यहां पर देखा जाए जो पंचायती राजप्रणाली है यह अपने आप में तीन अस्तरों पर क आप पंचायत तो सबसे पहले इसमें समझना है जिला परिशर यह आपकी वह किया उसई है या जिला पंचायत, जिला परशर तो दीके यह तो इसょपs होती है 3 3 I am पर होती है इसके कारिके संचालन के लिए कद्ध्यक्ष और उपाध्यक्ष का जो चुना होता है वह जिला जनता के द्वारा होगा ज्यान रखेगा जिला पंचायत के सदस्यों का चुनाव एक वैस के जनता जो 18 प्लस की एज वाले व्यक्ति हैं उनके द्वारा चुनाव के माध्यम से होगा लेकिन अब वही जो सदस्य आएंगे उन्हीं में से वो क्या करेंगे अपने अध्यक्ष और उP अधिःष का चुनाव वह हम करेंगे इस तरीके से जिला पंचायत की सचीव। laughter हो यूद अधिकारी होता है ठीक है जिला पंचायत से समयेंदी विकासकारियों को संचायत करने लिए अधिकारी जो है वो कौन सा है जिला विकास अधिकारी है जिसे हम कहते हैं यहां पर जिले का सोरी मुख विकास अधिकारी जिसे हम बोलते हैं CDO ठीक है क्या होता है CDO था Chief Development Officer इसके लावा जिला पंचायत अपने कारेओं को संपाधित करने के लिए छे यहां पर प्रकार छे प्रकार की समीतियां गठित करते हैं ठीक है ताकि यहां पर जिले पंचायत के स्थर पर सभी कारेओं को संचायत क्याश के यह समीतिया कौन सी है जिले के अस्तर पर ये जो विशे छेत्र हैं जैसे जल प्रबंधन हो गया, प्रशासनिक कारी हो गया, विकास रिलेटेड हो गया, निर्माण कारी हो गया, नियोजन विकास हो गया, सभी विकार के जो निर्ने लेते होते हैं, ये अपने अपने समितियों के मात्रम्स किये जा जिला पंचायत के नीचे काम करता है आपका छेत्र पंचायत त्रियस्तरी विवस्था में देखा जाए तो यह दुतियस्तर पर आते हैं प्रतेक छेत्र में एक प्रमुक अथा एक उप्रमुक होता है ठीक है छेत्र पंचायतों में भी एक प्रमुक होगा और एक उप्रमुक होगा प्रमुप का जो चुना होता है वो ग्राम सभा के द्वारा चुने गए छेत्पंचायत के सदस्यों के द्वारा होता है छेत्पंचायत जिला पन्चायट और gram-पन्चायट की बीची कडई भी से कहा जाता है क्योंकि ये च्छेथर यहां भी आपकी 6 समितिया होती है वही च्छे समितिया जो की Five पन्चायट Tea क्याड पर कारियों का संचालन करती है छेथर पन्चायत की नीचे आता है आपका gram-पन्चायट और ग्राम पंचायत देखा जाए तो सबसे निचले अस्तर पर होता है ठीक है प्रशासन व्योस्था में आपका सबसे निचले अस्तर पर आपके ग्राम पंचायत आती है ग्राम पंचायत का अध्यक्ष होता है उसे हम कहते हैं प्रधान ठीक है प्रधान का चुनाओ भी होता है यहाँ पर देखा जाए, इसका चुनाओ जो होती है, 18 वर से अधिक आयू के मद्दाताओं के द्वारा प्रतक्ष रूप से यहाँ पर किया जाता है, आप सभी ने भी ग्राम प्रधान की जब भी चुनाओ होते होंगे, तो आप लोग ने पार्टिस्पेट किया होगा, चु चुनाओ होता है, वो प्रतक्ष रूप से ग्राम सभा के द्वारा यहाँ पर किया जाता है, और ग्राम पंचायत का सदस्य या प्रधान चुने जाने है, तो आपकी निवन्तम आयू होनी चाहिए, वो 21 वर्ष होनी चाहिए, ठीके, इस पंचायत का जो सचिव है, वो ग्र यहाँ डियो और वीडियो यहाँ पर टीनों अस्तर पर एक विकास अधिकारी निवक्ति किया जाते हैं, अब यहाँ पर देखा जाए, इस पंचायत में यहाँ पर जो सभी कामों को करने के लिए 6 समितियों को गढ़न किया आता है, वही 6 समितियां जो आपकी ऊपर के 2 अस अची जा सकती हैं, जैसे कि ग्राम प्रधान को हटाने की प्रक्रिया क्या होती है, ग्राम प्रधान यदि को हटाना है, तो उसके लिए जरूरी यह है कि ग्राम पंचायत की विशेश बैठक बुलाई जाए, ठीक है, एक विशेश बैठक बुलाई जाए, इस बैठक को उपस्थित और मद्दान करने अले सदस्टें के दो बटा तीन बहुमत के द्वारा आप ग्राम पधान को हटा सकते हैं लेकिन इस बैठक को तभी पूरा माना जाएगी जबकि उसकी गणपूर्त ही हो रही हो अर्थात की जितने भी आपके सदस्ट हैं उसके कम सकम एक बटा तीन सदस वहाँ पर उपस्थित होने चाहिए जो कि गणपूर्त के लिए जरूरी है और अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो ऐसी स्थिती में इस बैठक में एक बटा तीन सदस उपस्थित नहीं होते हैं तो फिर आप यहाँ पर ग्राम प्रधान को आप हटा नहीं सकते हैं ठ ग्राम प्रधान को हटाने के लिए अगले एक वर्ष तक ऐसी किसी भी बैठक को आप आयोजित पुना नहीं कर सकते हैं यह तो हो गया ग्राम प्रधान को हटाने की प्रक्रिया इसके लावा जो ग्राम पंचायत होती है उसके काम क्या क्या होते हैं यह भी आपको जान लेन देखें यहां पर क्रिश एवं ग्रामविकास संवन्दित सभी ग्राम अस्तरी कारें, आपका ग्राम पंचायद करती है सभी प्रकार की pension जिसमें आपकी वृद्धावंशा, वृद्धावस्था pension, किशान pension, विध्वा pension और विकलांग pension समलित हैं इन से समंधित कारियों को लाभारतियों को चुनना और pension देने का काम भी आपकी ग्राम पंचायद करती है इसके तरिक सभी प्रकार की चात्वित्यों को अस्विक्रित करने एवं उन्हें बाटने का कार भी आपकी ग्राम पंचायद के द्वारा किया जाता है प्रामरी एवं जूनियर हाई स्कूल के भवन का रख रखाओ जो होता है वो भी आपके ग्राम पंचायद करती है सरकारी नलगूपों का संचालन, हैंड पंपों की मरम्मत वरक रखाओ, अखाड़ा और व्यायाम साया पर नियंतरन भी आपके ग्राम पंचायत के अस्तर पर ही यहाँ पर किया जाता है इस तरीके से देखा जाए तो ग्राम पंचायत से समंदी जो भी आपके काम है वो हमने यहाँ पर देख लिए पंचायती राजप्रणाली के अंतरगत हमने तीन हुई अस्तरों को समझा, उनकी प्रशासनिक दवस्था को समझा, उनके कारे संचालन को देखा अब इसी तरीके से यह तो हो गया आपको पंचायत राजप्रणाली, दूसरे यहाँ पर नगर निकायप्रणाली भी कैसे काम करती है, कौन-कौन सी होती है और इनके क्या काम है तो देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में नगर स्वायत शासन की सुरुवात जो होती है 1916 में तब हुई जब नगरों के लिए राज विधान मंडल के द्वारा संयुक्त प्रांत टाउन एरिया अधनियम 1916 पारिद किया गया तिक तरीके से नगर निकाय जो विवस्था जो उत्तर प्रदेश में आपको देखने को मिलती है वो कब से है 1916 से प्रारम होती है यहाँ पर इस इधनियम के परिप्रेक्ष में राज के प्राह सभी नगरों में यथा समिती, नगर निक में, नगर पालिका परशट, नगर छेतर समितियां और अधिसूची छेतर समितियां आपकी अस्थापित की जाती है आगे चलके समित्धानिक्ता के आभाव कमजोर वित्ति के कारणों से ये निकाय सुनिश्चित छेत्र या सुनिश्चित कारे छेत्र का निर्धारन नहीं कर पाते हैं 1993 में केन सरकार के द्वारा समित्धान में चहतरवा समित्धान श्रंचोधन कर एक नया अधिया 9A जोड़ा गया और अनुश्चित 243 पी से लेकर अनुश्चित 43 जित्तक के यहां पर सभी जो कारे हैं वो आपको नगर निकाय 45 निर्धेशित यहां पर अनुश्चित में उनका बर्णन किया गया चहतरवा समित्धान श्रंचोधन के बाद उत्तब्देश सरकार के द्वारा उत्तब्देश अस्थानी स्वशासन अधियम 1994 के नाम से एक नया कानू नहां पर बनाया जाता है और इस अधियम में राज के संपूर्ण नगरी छेत्र को तीन भागों में विभाग किया गया नगरों के प्रकारों की जो घोषणा होती है वो राज्यपाल करता है कौन करता है राज्यपाल करता है नगरों के प्रकारों की घोषणा यहां पर राज्यपाल करता है अब जैसा हमने कहा कि कितने प्रकार की नगर है चार प्रकार की नगर होते हैं और यह चार प्रकार की अधिक हो जाती, ठीके 10 लाग से अधिक जनसंख्या वाले महानगरी छेत्र हैं, ठीके कैसे छेत्र हैं महानगरी छेत्र हैं, और यहां पर आपको नगर निगम की स्ठाप न जुद THAT या नगर निगम के माद्य हमसे प्रशासन क्या कारे संचालित कियाता है वो भी नगर निगम के मात्यम से किया जाता है तीसरा यहाँ पर होते हैं ऐसे नगरी छेत्रे जिनकी जनसंख्या एक लाग से अधिक हो लेकिन पांच लाग से कम हो इन्हें बोला जाता है लगुत्तर नगरी छेत्र एक लाग से अधि जिनकी जनसंख्या 1,00,00 से आप से कम है और 15,000 से अधिक है तो 15,000 से अधिक और 1,00,00 से कम जनसंख्या वाले इन्हें बोला आता है संक्रमण छेत्र छेल एक तरीके कस्पे त्यार टाउन्शिप त्यार बोल देते हैं और यहाँ पर नगर पंचायत द्यवस्था के माध्यम स से कारे संचालन किया जाता है समझ में आगई बात तो नगरी प्रणाली भी यहां पर देखा जाए तो नगर निकम नगर पालिका परशद और नगर पंचायत तीन प्रकार की प्रशासने वेवस्था हैं जबकि जो नगरों के प्रकार हैं वो चार प्रकार के हैं पहले दोस्त पर नगर निकाह ही काम करती नगर निगम ही काम करती है जब कि तीसरे और चौथे नगर जो हैं वहां पर आपके नगर पालिका परशद और नगर पंचायत आपका काम समालती है तो चलिए देखते हैं इनके बारे में अर्थात के नगर निगम नगर पालिका परशद और नग यहां पर यहां पर यह पांच सदस ही इनकी सनचना प्रशास्टिंग संगठन की सनचना है कि नगर प्रमुक्ज होता है नगर की वैस के जनता के द्वारा प्रत्रक्ष्रोप से चुना जाता है इनका कारिकाल पांच वर्ष का होता है जबकि इसकी सहायता के लिए एक उप मेर को चुना जाता है वो भी एक वर्ष के लिए यहाँ पर इनको जो उप मेर चुना जाता है वो सभा सदों के माध्यम से चुना जाता है नगर प्रमुक के सपद ग्रहन में अगले दो वर्स तक उसके विरुद अविश्रास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता है अर्था कि कोई भी व्यक्ति जो मेर बनता है उसके मेर बनने के बाद जिस दिन वो सपत लेगा उसके अगले दो शाल तक वहाँ पर आप उसके खिलाब कोई अविश्वास प्रस्ताव नहीं ला सकते हैं साथी भारत में देखा जाए सब्थम जो मद्रास है शिटी जो रही है वहाँ पर मद्रास नगर निगम के स्थापना की गई थी 1687 में इसके लावा निर्वाचित जो सदस हैं प्रतेक वर्ष एक एक वर्ष में यहाँ पर चुने जाते हैं जिनके लिए यहाँ पर यहाँ वर्ष्यक है कि उनका नाम निर्वाचित सूची में हो आय एक केस वर्ष एक कम ना हो और विधान मंडल का सदस होने की उनकी योगिता रखते हों ऐसे व्यक्ति यहाँ पर नियुक्त हो सकते हैं या चुने जा सकते हैं दूसरी देखी यहाँ पर है आपके नगरपाली का परशद जो इसके नीचे होती अर्थात की ऐसी छेतर जहां पर आपकी जनसंख्या जो होती है वो कितनी होगी करीब एक से पांच लाग के बीच तो नगरपाली का परशद में देखा जाए तो यहाँ भी एक अध्यक्ष होगा जो कि निर्वाचित होता है एक उपाध्यक्ष होगा जो कि आप्रत्यक्ष निर्वाचित होता है और तीन प्रकार के आपके सभासद होते है परशद में निर्वाचित सदस्यों की जो संख् वो करीब 25 से 55 हो सकती, नियूंतम 25 अधिक तम 55, मनुनीज सदस्यों की संख्या जो होती है 3 से 5 होती है और इन्हें कक्ष कहा जाता है, वाट के उजा यहां पे इन्हें कक्ष कहा जाता है, परिशद में जो समितियां होती है वो 5 से अधिक नहीं होनी चाहिए, अभी हमने जो कि यहाँ पर आपके जो पंचायत प्रणालियां थी जो जिला पंचायत था, छेत पंचायत थी, ग्राम पंचायत थी यहाँ पर छे समितियां थी लेकिन जो नगरी प्रणाली है, नगर निकाय प्रणाली है वहाँ पर जो समितियां वो सिर्फ 5-6 समितियां यहां पर आपको गटिद की जाती हैं जो कारविवस्था है देखा जाए तो नगरपाल का परिशत के कारविवस्था आपकी नगर निगमों जैसी ही होती है इसके बाद आता है नगर पंचाई जो सबसे निचले अस्तर पे होती है या ऐसा कहा जाए जहां कि जन संख्या आपको एक लाग से कम और पंदरह हजार से जादा होती है यहां पर भी आपका देखा जाए एक अध्यक्ष होगा जो कि प्रत्रेक्श निर्वाचित होगा एक उपाध्यक्ष होगा जो कि आप प्रत्रेक्श निर्वाचित होगा और तीन प्रकार के आपके सदस्यों होते है निर्वाची जो सदस्यों की संख्या है वो 10 से 24 होती है जबकि मनोनी सदस्यों की संख्या 2 से 3 होती है और कारे इनका भी लगवग निगमों के जैसा ही ये भी कारे करते हैं तो इस तरीके से यहाँ पर नगर निकाय प्रणाली है जो की नगरों में जन संख्या के लिहाद से प्रशास्निक व्यवस्था को गठित किया आता है और वहाँ पर उपनी समित्यों के माध्यम से कारे संचालन करते हैं अब यहाँ पर यह तो हो गई आपकी पूरी की पूरी प्रशास्निक व्यवस्था quality के अंतरगत हमने देखा governance को देख लिया विधान परशत, राजजपाल, मंत्री परशत, मुख्य मंत्री और इसके अलावा आपको सभा विधान परशत नय प्रणाली हमने देख ली, साथी पंचायत राज प्रणाली और नगर निकाय प्रणाली भी हमने देख ली अब यहाँ पर कुछ ऐसे आयोग और पद हैं जो कि राजज की प्रशास्नी के व्यवस्था के संचालन में एक महत्यपूर्ण भूमिका निभाते हैं इन्ही में से कुछ महत्यपूर्ण तथ्यं हैं, जो कि आपको ध्यान रखने चाहिए प्रश्ण के रूप में एक्जाम में यहां पर से प्रश्ण आएं तो आपको यह पता होने चाहिए क्या क्या हैं सबसे पहले यहां पर लोकायुक्त के बारे में जान लेते हैं किसके बारे में लोकायुक्त के बारे में लोकायुक्त क्या है उत्तवदेश सरकार के द्वारा 1975 में उत्तवदेश लोक आयुक्त एम उप लोक आयुक्त अधिनियम 1975 यहां पर पारित किया गया इस अधिनियम के तहट 14 सितंबर 1970 को उत्तवदेश के प्रथम लोक आयुक्त न्याय मोर्ती विशंभर दयाल को न्यूक्त किया जाता है ठीक है प्रतम लोकायुक किसे नियुक किया गया विशंभर दयाल को जो कि 1970 में नियुक किया जाते हैं लोकायुक्ती सहायता के ले एक उप लोकायुक्ती की नियुक्ती का भी प्रावधान है उद्देश क्या है? हम कहते हैं कि लोका युक्त जैसे जो पद हैं वो किसलिए गठित के जाते हैं ये भी आपको जानना सही है तो देखें काम क्या है? उद्देश क्या है? राज्य के उचितर अस्तर से निमनस्तर तक अधिकारों का दुरुपयोग, भरस्टाचार एवं कदाचार संबन्धी सिकायतों एवं अभिकतनों का अन्वेशन करना तथा राज्य सरकार को इस संबन्ध में संस्तुती भेजना इस संगठन का सबसे महत्पून कारे है साथ ही ये कारागार अंग विशेश पुलिस की स्थापना संबन्धी कारियों को भी यहाँ पर देखा जाए इस तरीके से देखा जाए तो प्रिश्टाचार पर जो भरस्टाचार संबन्धी सिकायते हैं उनके निवारन इत्याज के लिए दंडादेश के लिए यहाँ पर लोकायुक्त का गठन किया जाता है कुछ अन्य तत्थे हैं जो की ध्यान रखिएगा यह संगठन कारिपालिका के प्रभाव से मुक्तता स्वतंत्र होते हैं साथी यह राज छेत्र के नियायलों, कैग, विधान मंडल, UPPSC, निर्वाचन आयोग, किंद्री सरकार के विभागों, ग्राम सभाओं, राज जपाल को छोड़ कर से सभी के विरुद जांच करने का अधिकार जो होता है लोकायुक्त को यहाँ पर दे दिया गया है इसके तरिक, 1976 में उत्तबदेस लोकसेवा प्राधिकरन के स्थापना की गए जिससे कर्मिचारियों को सीग्र और सस्ताना यहाँ पर मिल सके तो यहाँ पर हमने देखा लोकायुक्त के काम क्या है और किसके के खिलाब यहाँ पर जाच कर सकता और कौन-कौन इसके अंतरगत नहीं आते इसके बाद आता है राज मानवा अधिकार आयोग जो कि मानवा अधिकारों की सुरक्षा के लिए राज्यों के स्तर पर गठित किया जाते है यहाँ पर देखा था उत्तवदेश राज में मानवादिकारों के संरेक्षण है तो मानवादिकार संरेक्षण अधिनियम 1993 की धारा 21 के अंतरगत यहाँ पे राज मानवादिकार आयोक का अगठन किया गया 7 अक्तूबर 2002 को ठीक है कब गठित किया गया 7 अक्तूबर 2002 को वर्तमान समय में मानवादिकार आयोग के राजमानवादिकार आयोग थाथ उत्तवदेश राजमानवादिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है जस्टिस बी के नारायन कौन है जस्टिस बी के नारायन जो है राजमानवादिकार के अध्यक्ष है। इसी तरीके से राज्य सूचना आयोक भी है। सूचना अधिकार अधिनियम की धारा पंद्रह के अंतरग्ट राज्य सूचना आयोक का यहां पर गठन किया गया। जबकि राज के प्रथम सूचना आयोक्त जो है न्याय मुहम्मद अजगर को यहाँ पर न्यूक किया गया था तो पहले गौन थे न्याय मुहम्मद अजगर थे इनका कारेकाल कितना होता है पांच साल या फिर आपका 65 बर्स बर्तमान अध्यक्षों की question आपको mostly यही बन सकता है कि बर्तमान में आपके राज सूचना आयोक के यहाँ पर अध्यक्ष कौन है तो नाम ध्यान रखेगा भवेश कुमार सिंग को किसे नियूक किया गया है भवेश कुमार सिंग को यहाँ पर राज सूचना आयोक नियूक कि अनसार राज़ वित आयोग का गठन किया जाता है 5 वर्ष के लिए उत्तव देश में प्रथम राज़ वित आयोग का जो गठन किया गया 1994なるほど इस पहला राज़ भित आयोग 1994 गठित किया गया और अब तक 5 गठित किया जा चुक है वर्तमान समय जो पाच्वा जो वित्तायोग है उसका कारेकाल 2015 से 22 समय तक चल रहा है नगर निकायों को कुल यहां पर देखा जाए तो जो विभाज है या नगर निकायों को कुल विभाजन पूल है वह साट परसेंट एक चीज़ और है जो अध्यक्ष है जो पांच में आपके वित्तायों के अध्यक्ष उनका नाम है आनंद मिश्रण ठीक है आनंद मिश्रण आपके राजवित्तायों के अध्यक्ष है अब यहां पर राजवित्तायों ने जो वित्ति आपको आवं से 70% आपको ग्राम पंचायतों को 20% आपको जिला पंचायतों को और 10% यहां पर छेत्र पंचायतों को दिया जाता है तिस तरीके से राजवित आयोग जो होती है वो नगर निकाय प्रणाली को और जिला पंचायत प्रणाली में आया पंचायत प्रणाली के इस तर पर जो रा यहाँ पर देख लिया उत्तरदेश की पॉलिटी आपकी यहाँ पर एक वीडियो में यहाँ पर हमने देख लिए समाप्त हो गई है यह आपको पूरा पढ़ लेना है रिवीजन कर लेना है इसको कई बार यहाँ पर आगर आप पढ़ लेंगे तो यहाँ पर देखे दोनों ही चीजें हैं यहांप जो भी आपकी fact है वो भी हमने यहांपर add कर लिए हैं जो current का थोड़ा अध्यक्षितियार को लेकर question बनते हैं वो भी यहांपर आपको add कर दिया गया है और साथी साथ यहांपर जो कर्थानक अनुच्छेद हैं वो भी है और कारे प्रणाली उद्देश यहां पर सभी प्रिक्टार की जानकारी को इस एक वीडियो में आपको उत्रदेश की पॉलिटी बेवस्था को आपको दे दिया गया है इसको अच्छे से यहां पर कर लीजिए इसका रिवीजन कर लीजिएगा और वांकी जो सारे टॉपिक्स हैं मुसलिए आपके यहां पर आपको इस भी कंप्रीट कर दिया जाएंगी यूप स्पेसर रिलेटेड एक चीज़ और है जो सूचना में आपको दे दूं कल से आपकी सामाने हिंदी की भी क्लासे स्टार्ट हो जाएंगी लाइव क्लासेज आपको मिलेंगी टाइमिंग जो होगी वो आपको आज गूर्प में मैसेज कर दिया जाएगा यहां पर तरून से आपकी क्लासेज आपको हिंदी से स्पेशल लेंगे इस नहीं कि सभी टॉपिक पढ़ायाए जाएंगे क्योंकि यह batch जो है आपका RORO का pre-oriented batch है तो हम यहाँ पर आपको pre-oriented जितनी भी हिंदी है वो यहाँ पर आपको करा दी जाएंगी तो ज्यादा समय भी नहीं लेगा एक हफते में में भी आपको जो क्योंगी 6 topic है 6 classes sufficient है वहाँ पर आपकी complete करा जाएंगी हिंदी भी आपकी ठीक है इसक के लिए इतना ही कल मिलेंगे फिर अगले टॉपिक के साथ तब देश स्पेशनल को लेकर थैंगी सुमच